वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, Jansatta में आपका स्वागत है और मैं हूं कुमार संभव जैन। आपके सामने मैं मौजूद हूं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ। कोरोना वायरस को लेकर Pm Modi ने राष्ट्र को संबोधित किया। उन्होंने कहा, दुनिया इस महामारी की चपेट में है। मुझे देशवासियों से एक हफ्ते का वक्त चाहिए। हम कोरोना से बच गए ये सोचना अभी ठीक नहीं है। हमें बचाव के लिए खुद भीड़ में न जाने का संकल्प लेना होगा। इसके अलावा बुजुर्ग भी कुछ हफ्तों, हफ्ते तक घरों से ना निकलें। मेरी सभी से अपील है कि 22 मार्च को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक janta curfew का पालन करें। पीएम मोदी बोले, मेरे देश, मेरे प्यारे देशवासियों, पूरा विश्व इस समय बड़े संकट से गुजर रहा है, गंभीर दौर से गुजर रहा है। आमतौर पर जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो कुछ देशों या राज्यों तक ही सीमित रहता है। इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर की पूरी मानव जाति को संकट में डाल दिया है। कोरोना की इस बीमारी से पिछले 2 महीने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रही चिंताजनक खबरें देख रहे हैं, उन्हें सुन रहे हैं। इन 2 महीनों में भारत के 130 करोड़ नागरिकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामारी का डटकर मुकाबला किया है। सभी देशवासियों ने आवश्यक सावधानियां बरतने का भरसक प्रयास भी किया है। पीएम मोदी बोले, ऐसा लग रहा है कि सब ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने की सोच सही नहीं है, इसलिए प्रत्येक भारतवासी को सजग और सतर्क रहना बहुत आवश्यक है। साथियों, मैंने आपसे जब भी जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देशवासियों से, देशवासियों ने निराश नहीं किया है। ये आपके आशीर्वाद की ताकत है कि हम सब मिलकर अपने निर्धारित लक्ष्यों की ओर बढ़ रहे हैं और सफल भी हुए हैं। आज मैं आप सभी देशवासियों से कुछ और मांगने आया हूं। मुझे आपके आने वाले कुछ सप्ताह चाहिए, मुझे आने वाला कुछ वक्त चाहिए। मेरे प्यारे देशवासियों, अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाय नहीं सुझा सका है और ना ही इसकी कोई वैक्सीन बन पाई है। ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ना स्वाभाविक है। दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वायरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है, वहां अध्ययन में एक और बात सामने आई है। इन देशों में शुरुआती कुछ दिनों के बाद अचानक बीमारी का विस्फोट हुआ है। इन देशों में कोरोना से संक्रमित मरीजों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत सरकार इस स्थिति, इस स्थिति पर, वैश्विक महामारी के फैलने पर पूरी तरह नजर रखे हुए है। भारत जैसे 130 करोड़ की आबादी वाले विकास के लिए प्रयत्नशील देश पर कोरोना का संकट सामान्य बात नहीं है। आज जब बड़े-बड़े विकसित देशों में महामारी का व्यापक प्रभाव देखा जा रहा है तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये मानना बिल्कुल गलत है। इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुख बातों की आवश्यकता है। पहला संकल्प और दूसरा संयम। आज 130 करोड़ देशवासियों को अपना संकल्प और दृढ़ करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते कर्तव्य का पालन करेंगे, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के दिशा निर्देशों का पालन करेंगे। आज हमें यह संकल्प लेना होगा, हम स्वयं संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरे को भी इन्फेक्टेड होने से बचाएंगे। बता दें कि आपको देश में कोरोना वायरस से अब तक 4 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 175 लोग इससे इन्फेक्टेड हैं। तो ये थी कोरोना वायरस पर पीएम मोदी की पूरी स्पीच। आपको पीएम मोदी की बातें कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। कोरोना वायरस से जुड़े हर अपडेट से रूबरू होने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ।